गुड इवनिंग, मेरा नाम हुआ अमित कुमार शिवांश और आज UPSC Prelims का जो क्वेश्चन पेपर है पीवाईक्यू का, उसको हम डिस्कस करेंगे जो कि पार्ट वन आने वाला है। इसके बाद हम लोग पार्ट टू भी डिस्कस करेंगे और पूरा का पूरा जो एंशिएंट है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो नॉर्मली एक टेस्ट हुआ था और टेस्ट के माध्यम से आप लोग का नंबर देखा गया, ठीक है। अब हम इसमें आपको बतलाएंगे कि कैसे आपको पेपर को एनालाइज करना है, कैसे आपको एमसीक्यू को यूज करने के लिए पीवाईक्यू से आप क्या-क्या सीख सकते हैं। नॉर्मल सा बात यही है। तो आराम आराम से पूरा का पूरा क्वेश्चन को एनालाइज कैसे किया जाता है उसको हम बतलाएंगे। और बाकी एक जो कहावत है कि लोग किसी का पंख नहीं देखता है, उड़ान देखता है। तो आपका नोट्स में आपके पास क्या है, आपके मोबाइल में आप कौन-कौन सा वीडियो डाउनलोड किए हुए हैं, किसका कोर्स लिए हुए हैं, ये कोई नहीं देखता। जब टेस्ट होगा, जब एग्जामिनेशन होगा, उसमें नंबर कितना आया, इसके लिए सब कंसर्न रहते हैं, आपके गार्जियन भी, आप भी और आपके कलीग भी। तो उस पर आपको ध्यान देने के लिए है। बाकी आपका नॉलेज क्या है इससे हमको भी मतलब नहीं है और पेपर वालों को भी कोई मतलब नहीं है। सिंपल सी बात है, जो परफॉर्मेंस है वही आपका पहचान भी है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं कि which one of the following animals was not represent seals and terracotta art of the Harappan culture. अगर हम इसका बात करें तो सबसे पहले बताएं कि अगर 1995 से लेकर के 2001 तक का हम पेपर देखते हैं तो इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं आया था। 2001 के बाद का जो ट्रेंड रहा है, हड़प्पा कल्चर हमेशा अल्टरनेट ईयर में पूछा गया है। मतलब अगर 23 में आया तो 24 में नहीं आएगा। अभी तक का ट्रेंड ऐसा है, बाकी आगे कुछ भी हो सकता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन में हम लोग को जो वर्ड यूज किया गया है, आपका नोट्स और थ्योरी ऐसा होना चाहिए जिसमें आपके कॉपी में सील और टेराकोटा वर्ड लिखा हुआ होना चाहिए कि आप इसको जानते हैं। नहीं तो नहीं तो नॉर्मल क्या हो जाएगा कि आपका वोकेबुलरी ही सही नहीं है, किसका, हिस्ट्री का। तो आपको पता है क्या कि what is seal and what is terracotta? Terracotta क्या होता है? खिलौना, ठीक है ना। और सील एंड सीलिंग के बारे में सबको पता है कि सील एंड सीलिंग क्या होता है, ठीक है। तो भाई सील एंड सीलिंग और टेराकोटा में कौन-कौन सा जानवर जन, जनरली देखा गया है? तो जैसे ही हम लोग ये देखते हैं तो हम लोग को सबसे पहले जो दिमाग में आना चाहिए कि कौन-कौन सा जानवर को नहीं देखा गया है। तो कौन-कौन सा है, तो पहले काऊ है, और कौन सा है तो लायन है, और कौन सा है तो हॉर्स है। सिंपल, ये तीन चीज़। ये सब जानवर को हम लोग कहीं हम लोग को देखने के लिए नहीं मिला है। तो अब आसान हो जाता है। और आपको दिखलाएंगे इसमें भी कि कैसे पीवाईक्यू को ही दोबारा तिबारा भी यूपीएससी पूछा है। और ख़ास करके बीपीएससी वाले जो कैंडिडेट यहाँ बैठे हुए हैं उनके लिए सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि बीपीएससी के पास तो एक क्वेश्चन बैंक है ना यूपीएससी का, वो ट्रांजिशन फेज से गुजर रहा है, तो नॉर्मली वहाँ से ही कॉपी क्वेश्चन को क्या क्वेश्चन को कॉपी करेगा सिंपली कहाँ से, तो यूपीएससी का क्वेश्चन को, ऐसा देखा भी जा रहा है। तो आपको ये लिख लेने के लिए है, आप इसको लिखिए कि इसको हम लोग कहाँ नहीं देख पाते हैं, तो सील और टेराकोटा में हम लोग देख नहीं पाते हैं। अब अगर बात करते हैं सील, तो सील से कुछ और याद आ रहा है आपको? सील किससे बना हुआ होता है? तो स्टीयटाइट से, और किससे बना हुआ होता है? तो एजेट से। तो इतना नॉर्मल सा डिस्कशन इतना हम लोग कर लिए हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन में इसके बाद और कुछ भी डिस्कशन करने के लिए नहीं रहता है, सिंपल। तो ये लिख लीजिए आप, हो गया ये। आगे बढ़े, लिख लिए सब, लिखिए सील, स्टीयटाइट और एजेट, हो गया। और एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है ना, ये भी क्वेश्चन शायद आपका नॉर्मल सा क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। जो क्वेश्चन को सेट किया गया इस टाइप से कि सब क्वेश्चन पहले पूछा जाता था, तो पहले पेपर का लेवल क्या था, तो ईजी। और अब अब आप ऐसा क्वेश्चन को सिक्सटी सेवन बीपीएससी के पहले देख पाइएगा। इसका मतलब क्या हुआ है कि सड़सठवीं बीपीएससी तक जो एग्जाम हो रहा था, उस एग्जामिनेशन में जो पहले का जो 1997, 2001, 2005 का जो यूपीएससी का क्वेश्चन था उसको कॉपी कर रहा था। तो अब जो रिसेंट 2005 के बाद का जो एग्ज़ाम हुआ है उसको अब फिर से बीपीएससी क्या करेगा, तो कॉपी करेगा। तो नॉर्मली इसमें हम लोग पहले बात करते हैं लोथल। तो लोथल जैसे ही आप सुनते हैं तो आपको माइंड में क्या-क्या चीज़ पता चलता है। सबसे पहले क्या है यहाँ पे, आर्टिफिशियल डॉकयार्ड। और क्या पता चलता है? ऐसे तो हमको कुछ नहीं पता चलता है, सिंगल सिंगल बोलिएगा तो हमको भी पता चले। आर्टिफिशियल डॉकयार्ड सबसे पहले, फायर अल्टार, फायर अल्टार यहाँ से मिला है, और राइस हस्क, और हाँ बहुत अच्छा, और हम्म हाँ एक साथ, हाँ, और इसके अलावा हाँ सील एक मिला है, ठीक है ना, हाँ बोट वाला सील मिला है, बहुत अच्छा। तो कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इसका मतलब लोथल एक बार पूछ चुका है यूपीएससी में ना, तो लोथल से जुड़ा हुआ जितना जानकारी है आपको होना चाहिए। समझ में आया? जो नहीं है तो उसको आप लिख लीजिए कैसे करना है।
हो गया। अब अगर जैसे ही हम लोग कालीबंगन का बात करते हैं तो कालीबंगन के बारे में आपको पता है, कालीबंगन इन द सेंस क्या, वो जला हुआ, वो एक बर्न्ट टाउन है। सबसे पहला क्या है तो बर्न्ट टाउन। आपसे कोई पूछ दे कि बर्न्ट टाउन कौन था, तो ये नॉर्मली राजस्थान के इलाका में है। तो यहाँ पे कैमल भी, कैमल का भी साक्ष्य मिला है। यहाँ भी क्या मिला है तो फायर अल्टार मिला है, ठीक है। और इसमें क्या मिला है तो जोता हुआ, जोता हुआ, जोता हुआ हल क्या होता है, सॉरी सॉरी क्या, जोता हुआ खेत। तो ऐसे करके ना पूरा क्वेश्चन को आर्मी को पढ़ना होता है, जो ऑप्शन में दिखे उसके बारे में जितना इन्फॉर्मेशन है हमको ले लेने के लिए, तो लिखते जाइए। हो गया। जैसे ही आप धौलावीरा सुनते हैं, धौलावीरा आपके माइंड में दो चीज़ आना चाहिए कम से कम, क्या क्या, सिक्स टैंक, सिक्स तो तालाब जो कि आपस में क्या है, कनेक्टेड है, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है इससे जुड़ा हुआ, भाई स्टेडियम हम नहीं बतलाए हैं, खुद से पढ़ पढ़ के नहीं, मेरा वाला ही बात बताइए ना, इसके बाद वो सब चीज़ हम करेंगे। हाँ और हाँ तीन शहर और, तो ये तो लिखी गए हैं छः तालाब। भाई जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मिस होता है ना, इसलिए बोला जा रहा है कि जिस समय तक, इसलिए हम जानबूझ के आप लोगों को नहीं दे रहे हैं क्या प्रीलिम्स का नोट्स, जानबूझ के कुछ डिले कर रहे हैं, फिर फालतू फालतू बात। जो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से क्या मिला है, साइन बोर्ड, इस तो कोई बोला ही नहीं, साइन बोर्ड, ठीक है, तभी नहीं आपका ये ऑप्शन हो जाएगा an an inscription comprising ten large size sign of the Harappan script. कहाँ से मिला है ये? धौलावीरा। लोथल कौन बोल रहा बोल रहा है? इसके बाद जो बनावली है, तो बनावली से क्या मिला है, एक ही इंपॉर्टेंट चीज, टेराकोटा का हल, ठीक है। तो इतना ऐसे कर करके क्वेश्चन करना चाहिए। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर राइट क्या हो जाएगा, तो बी हो जाएगा। बट आपको आंसर के अलावा जो भी शहर है उससे रिलेटेड सब इंफॉर्मेशन को राइट डाउन करना है। आपका नोट्स में साढ़े चार सौ क्वेश्चन जो पूछा हुआ है यूपीएससी, उसका पूरा डिटेल एनालिसिस लिखा हुआ होना चाहिए, बस। नॉर्मल से है, एनसीईआरटी पढ़िए या फिर मेरा नोट्स पढ़ लीजिए, पहला चीज़, और दूसरा साढ़े चार सौ क्वेश्चन का नोट्स बनाया हुआ पढ़ लीजिए, जाइए कोई एग्जाम में बैठिए, किसी भी कोचिंग का टेस्ट में अच्छा नंबर आएगा, सिंपल। और कोई तरीका ही नहीं नंबर लाने का टेस्ट में इसके अलावा। हो गया।
ये क्वेश्चन देखिए, ये था। अब क्वेश्चन का पैटर्न थोड़ा सा क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के संबंध में क्या जी आपका रिजल्ट हुआ? सॉरी, ठीक है, कोई बात नहीं। सिंधु घाटी सभ्यता के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक है। तो पहला जो कथन है, it was predominantly a secular civilization and the religious element though present did not dominate the scene. ऐसा क्वेश्चन आप आराम से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यूपीएससी में नहीं बीपीएससी में, ये तो पूछा जा चुका है वहाँ पे। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका सही किनका किनका हुआ है? ठीक है, बहुत अच्छा। तो अच्छा क्वेश्चन था कि regarding the Indus Valley civilization consider the following statement, it was predominantly a secular civilization. अभी मेरा कंट्री कैसा है, सेकुलर है, और रिलीजियस एलिमेंट तो वहाँ प्रेजेंट था, लेकिन नॉर्मली कोई डोमिनेंसी का, भाई सेकुलर बोल ही दिया ना क्वेश्चन में, तो सेकुलर था वहाँ पे, तो सेकुलर में कोई भी रिलीजन डोमिनेट नहीं करने वाला, पहला चीज। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही या गलत? सही। During this period cotton was used for manufacturing textile in India. अब हमको कॉटन जैसी हम लोग देखें ये ऑप्शन, आपको पता होना चाहिए कॉटन का प्रमाण जो है कहाँ कहाँ से मिलता है? मेहरगढ़, मतलब इसमें, इस चैप्टर में, इसमें कहाँ पे मिलता है? जो हम एक यहाँ पे फिगर था, एक हम दिखलाए थे आपको कॉटन लपेटा हुआ, वो कौन सा जगह था? हड़प्पा था कि मोहनजोदड़ो था? वो जो कॉटन वाला जो फिगर जो हम दिखलाए थे, एक ही प्रमाण मिला है कॉटन का, हड़प्पा। हाँ हाँ, बोत, जो बोतल में बंद था वो हड़प्पा से मिला है कि मोहनजोदड़ो से मिला है? कोई हड़प्पा कोई मोहनजोदड़ो, हाथ खड़ा कीजिए यार। देखिए ये मोहनजोदड़ो से मिला है, ठीक है। सेकेंड, जो भी टेराकोटा था उसके ऊपर ड्रेस बनाया हुआ था, ड्रेस, तो ड्रेस किसका बनेगा? कॉटन का। तो आपको वहां से भी प्रमाण मिलता है किसका, तो टेराकोटा के ऊपर में जो ड्रेस था, आपको दिखलाया था ना, जो बियर्ड मैन था वो भी ड्रेस पहने हुए था, ठीक है ना, वो भी शॉल वॉल टाइप कुछ पहने हुए था। तो दो जगह से आपको कॉटन का प्रमाण मिलता है, कहाँ कहाँ से? तो मोहनजोदारो से और टेराकोटा, ये चीज़ का। और कहाँ से मिलता है एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन? नहीं नहीं नहीं, मतलब इस टाइप का बताइए, जैसे टेराकोटा हम बोले हैं ना, उस टाइप का बताइए। स्पिंडल होल बहुत सारा मिला है हमको हड़प्पा से, जो कि एक तरह का मशीन था पहले, जिससे क्या बनता है, धागा वागा बनता है। इसको भी लिख लिख लीजिए आप।
स्पिंडल होल कहाँ से मिला है? हड़प्पा से। टेराकोटा फिगराइन के ऊपर में भी हम लोग को प्रमाण मिलता है किस चीज़ का? टेराकोटा के ऊपर में प्रमाण मिलता है किस चीज़ का? तो कॉटन का, ड्रेस का। और दूसरा कहाँ से? तो मोहनजोदारो से। तो तीन जगह आपको पता चल गया, ठीक है। तो दोनों क्या है? सही है, पहला भी सही है और दूसरा भी सही है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए टेराकोटा भी लिखा हुआ रहे कि वहाँ से प्रमाण मिलता है तो उसको भी टिक करना है। अगर स्पिंडल होल टाइप का कुछ वर्ड दिखे उसको भी टिक करना है। और ये कहाँ से मिला है? तो हड़प्पा से मिला है। और मोहनजोदड़ो से तो मतलब वही जो फिगर दिखलाए थे वो चीज़ आपको मिला है। हम्म, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। दे पॉजेस्ड, अगर हम लोग बात करें which of the following characteristic या characterise the people of Indus civilization, निम्नलिखित में से कौन सिंधु सभ्यता के लोगों की विशेषता दर्शाता है? पहला ऑप्शन में है उनके पास विशाल महल और मंदिर थे। अगर विशाल वर्ड यूज नहीं करता तो इस तो स्टेटमेंट सही या गलत? नहीं तो नहीं भाई, नहीं भाई, नहीं भाई, नहीं भाई, नहीं भाई, तब सही होता। मोहनजोदारो को हम लोग टेम्पल टाउन भी बोलते हैं। पहले के एनसीईआरटी में इसको टेम्पल टाउन लिखा हुआ है, टेम्पल टाउन। ये नहीं पता कि उस टेम्पल के अंदर में कौन भगवान थे। नॉर्मल इसको गलत करवाने के लिए एक वर्ड का यूज किया है, तो जब भी ये क्वेश्चन को देखिए तो इसको मार्क कर लीजिए। क्या ग्रेट, ग्रेट, ये ग्रेट के कारण गलत हो गया। पैलेस भी मिला है, गढ़ भी मिला है, लेकिन मैक्सिमम छः से आठ कमरा जो रूम वाला, इससे ज़्यादा नहीं, छः से आठ रूम वाला, उसको तो हम पैलेस नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? देखिए पहले जो जब एलिमिनेशन चल रहा था ना यूपीएससी में, तो जो स्ट्रीम वर्ड यूज होता था तो नॉर्मली जो बहुत ज़्यादा मॉक वॉक मारता था ना लड़का लोग, उसको सीधे क्या कहता था, तो ये गलत है। ये अभी बीपीएससी में काम करेगा, एलिमिनेशन टेक्निक ऐसे ही होता है। सेकेंड जो है, they worshipped both male and female deities. अगर हम लोग फीमेल डेटीज के बारे में बात करें तो इसका पूरा इतिहास जानेंगे अब हम लोग पूरा का पूरा इसके बारे में। तो फीमेल डेटीज को सबसे पहले बार हम लोग कब आ, देखें, कब हम लोग उसका प्रमाण मिला? फीमेल डेटीज का प्रमाण सबसे पहले किस पीरियड में मिला? ऐसे बोलना होता है, ऐसे समझना होता है, किस पीरियड में, टोटल पीरियड जितना पढ़ाए हैं अभी तक में, सबसे पहले वीमेन वर्शिप का, लेडीज वर्शिप का प्रमाण कब से मिलना शुरू हुआ है? उसके पहले नहीं था, तो कहाँ से? नियोलिथिक में भी था, चालकोलिथिक में भी था, ठीक है, इसके बाद आईवीसी में, में भी था। तो प्रमाण मेनली हम लोग को शुरू से ही मिला है। अब मेल के रूप में आपको जो शिवलिंग, जो जो लिंगा स्ट्रक्चर का जो हम पिक्चर दिखलाए थे वो मेल का हो गया। और बाकी हम बहुत बार आपको क्या दिखलाए हैं तो दो तीन बार आपको हम क्या दिखलाए हैं, फीमेल डेटीज का पिक्चर भी दिखलाए हैं। तो पिक्चर दिखाने का मतलब क्या था कि आप लोग को याद हो, दिमाग में बैठ जाए। और पिक्चर उसी उसी चीज़ का दिखलाया गया है जिस पे क्वेश्चन पीवाईक्यू में आ चुका है। तो सबका एक अपना एक साइंटिफिक रीजन था दिखलाने का, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं था। अब क्या है, अब देखिए कितना ब्यूटीफुली ये क्वेश्चन को फ्रेम, ये तो सही हो गया भाई, कोई डाउट इसमें नहीं। इसका फ्रेमिंग देखिए, they employed horse drawn chariots in warfare, उन्होंने युद्ध में घोड़े घोड़े से खींचे जाने वाले रथों का इस्तेमाल किया। अगर घोड़ा बस लिख दिया होता तो घोड़ा का एक क्या मिला है हम लोग को, हड्डी मिला है, कहाँ से मिला है, सुरकोटदा से मिला है। लेकिन क्या लिखा है, रथ, मतलब कोई कंफ्यूजन ही नहीं रहे। इतना ब्यूटीफुली इस क्वेश्चन को फ्रेम किया गया है। इसका मतलब क्या है भाई, गलत है। सिर्फ सही आंसर क्या हो जाएगा तो ऑप्शन टू। तो किनका किनका सही हुआ ये, बहुत अच्छा, ठीक है। हाँ, इसमें अब ये तो त्रिभंग मुद्रा बार बार हम बतलाते थे। त्रिभंग मुद्रा का क्या है कि जो त्रिभंगा नामक मुद्रा प्राचीन काल से आज तक भारतीय कलाकारों की पसंदीदा रही है। और इसको हम लोग और क्या बोल सकते हैं, तो हम बताए थे आपको अर्लीस्ट डांस फॉर्म इसको बोल सकते हैं कि इंडिया का जो सबसे अर्लीस्ट डांस फॉर्म था वो कौन सा था, तो त्रिभंग मुद्रा में ही था, पहला चीज, ठीक है। इसके बाद प्राइज के लिए कोई एलिजिबल नहीं है तो कोई डिमांड नहीं करेगा, 25 प्लस होने पे प्राइज मिलता। इसके बाद क्या है, तो त्रिभंग नामक मुद्रा प्राचीन काल से आज तक भारतीय कलाकारों की पसंदीदा रही है। तो त्रिभंग मुद्रा क्या है, पहला डांस फॉर्म है, किसका, हमारे इंडियन कॉन्टिनेंट का। अगर हम लोग बात करें भरतनाट्यम का या आप लोग बात करें कुचिपुड़ी का, वो कब आया था इंडिया में, स्टेटमेंट में डाल सकता है उसको भी, क्योंकि हम लोग भरतनाट्यम को भी कोई जब हम पढ़ा रहे थे कोई बोला ही था कि भरतनाट्यम कुचिपुड़ी कोई ऐसा वर्ड, ऐसा क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। हाँ नहीं भाई, मेडाइवल पीरियड में आया था वो, कब आया था तो लिख लीजिए इसको, भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी कब आया था तो मेडाइवल पीरियड में, मेडाइवल।
ठीक है। अब कैसे हम लोग ऑप्शन के पास जाते हैं। अच्छा, जब त्रिभंग मुद्रा पे क्वेश्चन पूछा गया था ना, उसके पहले इंडिया का किसी भी टीचर का नोट्स में क्वेश्चन नहीं था, किसी को नहीं पता था कि क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में, और कोई बना भी नहीं पाया था। बट अब सबके नोट्स में रहता है त्रिभंग मुद्रा। क्यों? क्योंकि पी वाई क्यू यहाँ से आ चुका है। तो नोट्स ऐसे बनता है रिवर्स प्रोसेस से, जो क्वेश्चन पूछता है उसी के आसपास का थ्योरी होता है, इसलिए नोट्स हमेशा चेंजिंग होना चाहिए टीचर का हमेशा। ऐसा नहीं कि एक बार नोट्स बना लिया बीस साल तक पढ़ा रहा है, वो गड़बड़ है। अब क्या है तो इसमें यहाँ पे जो पहला चीज़ लिखा हुआ है वन लेग इज बेंट, हम बार बार बतला रहे थे तो हमको पहले से पता था, पी वाई क्यू देख करके ही पता चला कि ऐसा थ्योरी बन सकता है। One leg is bent and the body is slightly but oppositely curved at waist and neck. हम बोले थे तीन जगह से मुड़ा हुआ, बतलाते थे यहाँ, यहाँ और यहाँ, बस। तो यही सही है। और बाकी फेशियल एक्सप्रेशन कभी हो ही नहीं सकता है मूर्ति में, ठीक है ना, वैसा कुछ था ही नहीं। इसके बाद मूवमेंट ऑफ बॉडी जैसा कोई चीज़ नहीं था, लेकिन मूवमेंट ऑफ बॉडी जैसे हम सुनते हैं, एक बार अटेम्प्ट किया गया था बनाने का, बॉडी मूव करे। कौन सा फिगर था वो आईवीसी का? हाँ, जो उसमें हिंज टाइप का कुछ, हाँ, जो टॉर्सो जो मिला था उसमें कोशिश किया गया था कि उसका बॉडी पार्ट क्या करे, मूव करे। तो ये सब बात को जो फोकस किया गया था इसलिए किया गया था कि यहाँ जब हम पूछें तो आप ऐसे बतलाएं हमको, बहुत अच्छा। तो मूवमेंट ऑफ बॉडी कुछ नहीं हम लोग उसमें बता सकते हैं। भाई वो हंस कहाँ रही थी यार, वो हंस नहीं रही थी, कुछ भी नहीं कर रही थी, वो नॉर्मल खड़ा थी वो, ठीक है, उसका मुंह तो पता भी नहीं चल रहा था कि हंस रही है क्या कर रही है। तो बस यही सही हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। हाँ, which of the following is not a Harappan site, ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन था, सही हुआ है। कौन सा? तो सोहगौड़ा है क्या? अब तो ऐसा करना है ना, सोहगौड़ा क्या है, वो कौन सा साइट है? साइट के बारे में जो हम बोलते थे कि बस ये लड़की होमवर्क कर रही है उसका साइट का, साइट का क्वेश्चन यहाँ भी आता है, मेंस में भी आता है, और पूरा चांस है कि बीपीएससी कॉपी करने वाला है इसका, पूरा चांस है नॉर्मल। तो जो सोहगौड़ा है वो कौन सा जगह है? मौर्यन साइट है। क्या है तो मौर्यन साइट, इसको लिख लीजिए। सोहगौड़ा क्या है? मौर्यन साइट है। सोहगौड़ा क्या है तो मौर्यन साइट है। यहाँ से हम लोग को एक कॉपर प्लेट मिला है जिसके उप, जिसमें लिखा हुआ है कि सोहगौड़ा में आपको ग्रेनरी बनाने के लिए है। भाई राजा एक फरमान दिया होगा किसका, तो अच्छा, ये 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 जो हम लिख रहे हैं ये कहाँ, ये, ये किस बुक में होगा? ये किसी बुक में नहीं होता। इसको क्या करना होता है, सोहगौड़ा जैसे देखें, बस किताब में इतना लिखा हुआ रहता है कि ये मौर्यन साइट है, बाकी एनसीईआरटी कवर नहीं करता। इस टोटल जो भी जगह है ना, इसको बस विकीपीडिया करना होता है, और विकीपीडिया का जो पहला पैरा आता है ना, इंट्रो पैरा, उसको पढ़ करके खुद से नोट्स बनाना होता है। ये तरीका होता है पढ़ने का। समझ में आया? बेसिक आप एनसीईआरटी पढ़ लीजिए, सेकेंड में जो पीवाईक्यू का ऑप्शन है या जो वर्ड का यूज किया हुआ है उसको एक नोट्स अलग से बनाइए, वो नोट्स कोई बनाएगा नहीं आपके लिए, ठीक है। तो ये हो गया, कौन सा था? तो ये मौर्यन साइट था, कॉपर प्लेट और ग्रेनरी बनाने के लिए होता है ना कि शिलान्यास माने कि रोड बना तो लिखाता है ना कि माननीय इनके द्वारा, इस टाइप का कुछ होगा वो। कहाँ, इसका नाम क्या है? तो सोगौड़ा, लिख लीजिए, हो गया सबका। अब अगर हम लोग सो मौर्यन साइट के बारे में बात करें, ठीक है ना, तो नेक्स्ट देखिए, which one of the following ancient, तो बहुत ये पीवाईक्यू है कि नहीं है? अभी तक ही जितना क्वेश्चन डिस्कस किए थे, तो जो साइट आपको यहाँ पे दिख रहा है वो साइट हमको मैच द कॉलम में भी दिखा था। जो उस मैच द कॉलम को भी अच्छे से एनालाइज कर लिया होगा ना दो तीन साल पहले, तो तीन साल के बाद जो क्वेश्चन जो आया है वो इसको बना लिया होगा। इसलिए पीवाईक्यू को क्या करना है भाई, तो एनालाइज करना है, ठीक है। हाँ, एक चीज़ और, वो जो वर्ड यूज किया गया था ना पीछे, जो पिछला जो था मौर्यन प्लेट, उसके लिए वर्ड यूज किया गया था कोस्टागिरी, कोस्टागिरी, इसको हम लोग ग्रेनरी बोलते हैं, इसको लिख लीजिए कोस्टागिरी, कोस्टागिरी, ठीक है, कोस्टागिरी, कोस्टागिरी, कोस्टागारा, कुछ भी लिखिए, कोस्टागिरी या कोस्टागारा। उसको क्या, उसका मतलब क्या होता है? तो ग्रेनरी, जहाँ पे ग्रेन स्टोर होता है, कोस्टागारा या कोस्टागिरी, कुछ भी लिख सकते हैं, कोस्टागिरी या कोस्टागारा। बाकी सबका नाम आप कहाँ सुने हैं? आईबीसी में सुने हैं ना, राखी गढ़ी। अच्छा, राखी गढ़ी से अगर राखी गढ़ी नाम आता है तो दिमाग में क्या आता है? बहुत अच्छा। अब नेक्स्ट चलते हैं। इतना क्वेश्चन कहाँ से आया था मेरा? अभी तक सिर्फ सात क्वेश्चन बस। तो समझ में आ रहा है ना कि किस टॉपिक को कितना इंपॉर्टेंस देना है, पढ़ना सब है तो इंपॉर्टेंस आप देख लीजिए। अब यहाँ से इतना ही क्वेश्चन पूछा है, इसमें 2023 का क्वेश्चन हम नहीं ऐड किए हैं, उसको हम पूरा का पूरा पेपर सिलेबस कंप्लीट होगा ना तेईस का पूरा पेपर करवाएंगे, वो अभी नहीं, क्योंकि तेईस में पैटर्न चेंज हो गया है यूपीएससी का, तो उसको इस पैटर्न पे हम नहीं कर सकते हैं, वो इसलिए यहाँ पे बाईस तक का क्वेश्चन हम हमेशा करवाएंगे आपको, टोटल इक्कीस साल का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रह्मवादिनी, तो सबसे पहले ब्रह्मवादिनी वर्ड नोट्स में है यूज किया हुआ। ब्रह्मवादिनी किसको बोलते हैं?
हम्म, फीमेल फीमेल क्या, कौन वेद की उसकी रचना करती है? अच्छा, तो कौन कौन है, कुछ नाम याद है? लोपामुद्रा और अपाला, घोषा, सिकता, सबका नाम लिखिए। लोपामुद्रा, अपाला और घोषा, सिकता, ठीक है। इतना ये सब क्या थी? तो ब्रह्मवादिनी थी। तो भाई इन लोग कौन थी? पोस्ट वैदिक पीरियड में इन लोग थी, इसको भी लिख लेना है। लोपामुद्रा, अपाला, घोषा और सिकता, हो गया। चलिए, अच्छा फास्ट लिखिए, चार पेन थोड़ी चेंज करना होता है ना भाई, मतलब ये नहीं की थी, कौन की थी नहीं पता। ठीक है, आगे बढ़े। नेक्स्ट में ये है प्रारंभिक वैदिक साहित्य में सबसे अधिक, हाँ एक चीज़ और है, उपनिषद जब आएगा तो हमसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा। 108 उपनिषद में कौन उपनिषद में क्या चीज़ था, इसको स्किप करना होता है, क्योंकि 108 उपनिषद में 4-5 उपनिषद के बारे में बतलाएंगे जो मेन है, 108 के बारे में हमसे नहीं कोई पूछेगा। नेक्स्ट ये है कि द क्योंकि उतना याद नहीं होता है, उसको करके जाने से एग्जाम में कुछ फायदा नहीं होता, तो हम वो सब नहीं करते हैं। नेक्स्ट ये है कि प्रारंभिक वैदिक साहित्य में सबसे अधिक उल्लेखित नदी कौन सा है? सिंधु। इतना उल्लेखित है कि सिंधु के आसपास के रीजन को हम लोग क्या बोलते हैं? क्या आपका अलग रहता है बात, सप्त सिंधु प्रदेश, उसके आसपास के रीजन को बोलते हैं। जो सुतुद्री है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो सतलज। सरस्वती को हम लोग, भाई सरस्वती तो उसमें बोला ही नहीं जा रहा था ना, इसको क्या बोलते थे हम लोग? तो नदी तारना।
नहीं नहीं ठीक है, नदी तारना, नदी उतमा भी सही है, नदी तारना या क्या नदी उतमा। गंगा के बारे में मेंशन होना कब से शुरू हुआ? एक बार कब हुआ है तो एक बार सिर्फ, लेकिन मेन जब गंगा मेन कब से बनी? उत्तर वैदिक ऑप्शन में रहे वैदिक, ठीक है ना, पूर्व वैदिक, उत्तर वैदिक और जनपद काल, तो ऑप्शन में क्या टिक कीजिएगा? यही क्वेश्चन है। गंगा फेमस कब से हुई? ऑप्शन यही है, वैदिक काल, पूर्व वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल और महाजनपद काल। महाजनपद काल उसके पास गंगा थी बट उतना इंपॉर्टेंस नहीं था। इसको लिख लीजिए कि ये फेमस कब से हुई है तो महाजनपद काल से, ठीक है, महाजनपद काल से, ठीक है। पूरे के पूरे यूपीएससी हिस्ट्री में उपनिषद से दो बार क्वेश्चन आया है और जो उसको ऑप्शन का ही बस कर लिया था वो दोनों बार क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो ऑप्शन में जो जो उपनिषद है उसको ही हम बस लिखवा देंगे, ज़्यादा नहीं। हो गया ये। चलिए, ये बहुत इजी क्वेश्चन था, था ना, सबका सही हुआ होगा, किसी का गलत भी हुआ है क्या? इसमें है कि प्राचीन भारतीय समाज के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अन्य तीन की श्रेणी में नहीं आता है? ऑप्शन में है कुल, वंश, कोसा और गोत्र। फैमिली वैमिली से सब क्या है तो रिलेटेड है, चाहे कुल हो, कुल का हेड को क्या बोलते हैं, ठीक है ना। वंश, वंश जो वंश है उसको वंश मतलब क्या, पीछे का चीज़ या आगे का चीज़? आगे का हमेशा वंश, पीछे का क्या बोलते हैं? हाँ, इसके बाद जो कोसा है, कोष मतलब क्या होता है तो ट्रेजरी टाइप का कुछ भी है। और लास्ट में जो गोत्र लिखा हुआ, गोत्र का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? गाय का गोठा, गोठा जहाँ पे गाय सब बंधाता है उससे जो निकला है, ठीक है। यहाँ पे एक क्वेश्चन तो काफ़ी इजी होगा, नचिकेता और यम का जो संवाद है वो किस उपनिषद में लिखा गया है? कठोर उपनिषद में। तो मुंडक उपनिषद में क्या लिखा हुआ है? यही क्वेश्चन बस आया था एग्जाम में। नेक्स्ट बार सत्यमेव जयते बस। तो अगर जो कठोर उपनिषद वाला टिक करने के बाद मुंडक उपनिषद में सर्च कर लिया होगा ना बस, इसमें क्या है, या जो छांदोग्य उपनिषद में क्या क्या है, तो छांदोग्य उपनिषद में क्या है लिखिए सबको, पहले हेडिंग दीजिए छांदोग्य उपनिषद। छांदोग्य उपनिषद जो हिंदी में, हिंदी में सबसे प्राचीन उपनिषद किसको बोलते हैं? तो हम लोग छांदोग्य उपनिषद को बोलते हैं। सबसे प्राचीन उपनिषद छांदोग्य उपनिषद को बोलते हैं।
हो गया पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट जो इसमें लिखने के लिए है कि छांदोग्य उपनिषद में तीन आश्रम के बारे में चर्चा है। तो टोटल चार आश्रम होता है ना, तो तीन आश्रम के बारे में चर्चा है, सिर्फ संन्यास जो लास्ट वाला होता है उसको छोड़ करके तीनों आश्रम इसमें आ जाता है। लास्ट में क्या होता है, संन्यास छोड़ करके तीनों आश्रम कौन कौन सा, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ। इसको कहाँ मेंशन किया गया है तो छांदोग्य उपनिषद में। सेकंड पॉइंट ये हो गया आपका, बाल, गृहस्थ और वानप्रस्थ। एक और लिखिए बृहदनायक उपनिषद। बृहदनायक उपनिषद, इसमें आ, आ, अहम ब्रह्मास जो ब्रह्मास्मि, हाँ इसमें ही था, ठीक है ना। तो ये लिख लीजिएगा कि जो बृहदनायक है उसमें क्या बोला गया है तो अहम ब्रह्मास्मि, ये शब्द का यूज किया गया है। हाँ मतलब इसका यूज किया गया है इसमें। सेकेंड पॉइंट लिखिए, सेकेंड पॉइंट लिखिए, याज्ञवल्क्य, याज्ञवल्क्य और गार्गी का जो संवाद हुआ है इसी में, इसके में मेंशन किया गया है। कौन सा भी लिख रहे हैं आप, बृहदनायक में, ठीक है। सेकेंड चीज याज्ञवल्क्य और गार्गी। अरे क्या हुआ भाई, बोलना नहीं पड़ेगा याज्ञवल्क्य और गार्गी कन्वर्सेशन जो है कहाँ लिखा गया है तो बृहदनायक में, ठीक है ना। और बृहदनायक भी वन ऑफ द ओल्डेस्ट क्या है तो छांदोग्य उपनिषद, और इसमें कंफ्यूजन रहता है लोगों को, तो दोनों क्या है तो प्राचीनतम है। क्लियर है इतना। गीता के बारे में कहाँ लिखा गया है, गीता का जो रहस्य है वो ईशो उपनिषद, लिखिए इसको, ईशो उपनिषद। हम्म। गीता का जो एक निष्काम कर्म, निष्काम कर्म का बात जो किया गया है गीता में, वो कहाँ से, कहाँ पे लिखा हुआ है तो ईशो उपनिषद में लिखा गया है। गीता का निष्काम कर्म कहाँ लिखा गया है तो गीता का, गीता मतलब भगवत गीता, गीता लड़की नहीं, गीता का निष्काम कर्म कहाँ पे लिखा हुआ है तो ईशो उपनिषद में। लोकपाल कब आया था, लोकपाल इंडिया में करेंट, हाँ ग्यारह में, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, बीस। तो लोकपाल, जो लोकपाल का जो कॉन्सेप्ट लिया गया है ना भाई 2020 में जो लोकपाल का जो कॉन्सेप्ट लिया गया है वो कहाँ से लिया गया है? तो ईशोपनिषद से। तो जो उपनिषद के बारे में लिखा होगा आंसर में, इसको मेंशन किया होगा तो उसको बहुत अच्छा नंबर मिला होगा कि 2020 में लोकपाल जो लाया गया फाइनली, पहले से प्रोसेस में था, फाइनली कब लाया गया तो 2020 में। उसका जो कॉन्सेप्ट है वो कहाँ से लिया गया है? तो आपका ईशोपनिषद से। और इसमें क्या है तो निष्काम कर्म के बारे में बतलाया गया है कि कर्म किए जा, फल की इच्छा मत करो। हाँ अच्छा, इच्छा नहीं करो, चिंता नहीं करो, सही है, हो गया ये। अब कौन सा लिखिएगा? कठोपनिषद हो ही गया, केनोपनिषद के बारे में नहीं पता कुछ, इसके बारे में कुछ नहीं पता हमको, सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। लिख, लि, आप लिखिए, लिखिए कि सर्च कर लेना, खुद से लिख लीजिएगा पॉइंट जो भी है, हमको नहीं पता। अब जो हमको पता है, जो हम बतलाए हैं वो बताइए। चारों वर्ण के बारे में किस उपनिषद के बारे में लिखा हुआ था? ये नोट्स में लिखवाया हुआ है, बताइए। हाँ, मंडल नहीं, उपनिषद में, पुरुष सूक्त में तो लिखा हुआ है। लिखिए, लिख, इसको लिखिए, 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 हम लिखवा रहे हैं। जो जाबलो उपनिषद है, था ना लिखा हुआ, नोट्स में है ये चीज़। जाबलो उपनिषद, जाबलो उपनिषद, जाबलो उपनिषद, इसमें किसके बारे में लिखा हुआ है तो हाँ हो गया, इतना ही बस, ज़्यादा नहीं। इसके बारे में नहीं पता भाई, देख लेना कोई, ठीक है ना, कोनो को नहीं पता, ठीक है। अब क्या है, द टर्म आर्यन डिनोट्स, इस, इसके बारे में हम डिस्कस भी किए हैं कि आर्यन मतलब क्या होता है। हाँ क्या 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 क्या, नहीं नहीं नहीं, रेस कौन बोला, रेस कौन बोला यहाँ पे? आप उठा करके फेंक देंगे आपको। इसके बारे में कितना लंबा डिस्कशन हुआ था कि भाई रेस नहीं बोलने के लिए है, इतना लंबा डिस्कशन किए थे आर्यन का जब आगमन पे, कैसे आप इसको रेस बोल रहे हैं? सॉरी सर, क्या इसमें कभी भी नहीं बोलना ये चीज़। वो अभी से दस साल पहले का आंसर था वो, अब आंसर चेंज हो चुका है। हम लोग प्रूफ कर दिए कि लोग रेस नहीं था रियली में। अब इन लोग क्या है तो हम बताते हैं, इन लोग को हम लोग लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी ग्रुप समझते हैं बस।
लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी ग्रुप, फिलहाल का यही, यही इसका टर्म है। आर्यन मतलब क्या होता है तो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी ग्रुप। भाई उन लोग का एक भाषा था सिंपल, कौन सा था? एक भाषा का समूह था, सिंपल और कुछ नहीं। वो इंडिया में क्या लेकर के आया था? एक भाषा लेकर के आया था। कौन सा भाषा? संस्कृत, बस हो गया। अच्छा, आपको ये बताया था क्या कि बेहस्तून इंस्क्रिप्शन, नक्श इंस्क्रिप्शन, इसको लिख लीजिए। लिखिए कि कैसे पता चलता है कि ये लोग स्पीच ग्रुप था, तो हम लोग को ना दो इंस्क्रिप्शन मिलता है। पहला बेस्तून सेंट्रल एशिया से, तीन लोग सेंट्रल एशिया से आया हुआ था ना, तो सेंट्रल एशिया में दो मिला क्या इंस्क्रिप्शन, और इसका आगे का, इसके आगे का जितना भी इंस्क्रिप्शन था सब हम लिखवाए हुए हैं कि सेंट्रल एशिया से कहाँ आया था इन लोग, टर्की, वहाँ पे कौन सा मिला था इंस्क्रिप्शन? हाँ, बोगजखाई इंस्क्रिप्शन मिला था। इसके बाद फिर दो पार्ट में टूट चुका था, एक यूरोप गया, एक इंडिया में आया। टोटल चीज डिस्कस है, बट शायद हम इसको डिस्कस नहीं किए थे। बेहस्तून इंस्क्रिप्शन और नक्श इंस्क्रिप्शन ये कहाँ से मिलता है? सेंट्रल एशिया। इस बात को प्रूफ करता है कि इन लोग क्या है तो स्पीच ग्रुप है। ये भाई बहुत गलत आंसर है, सुपेरियर रेस। नक्श इंस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, Nux inscription, N E N U X, N U X, N U X, Nux inscription, ठीक है, हो गया ये। हाँ भाई, ऋग्वेद में क्या लिखा हुआ रहता है? मंत्र, ठीक है ना। मंत्र को कैसे गाना है, टोन, टोन कहाँ लिखा हुआ रहता है? सामवेद में। यजुर्वेद में क्या लिखा हुआ रहता है तो रिचुअल्स, ठीक है, कर्मकांड। मंत्र कहाँ से मिल गया आपको? ऋग्वेद से। मंत्र को कैसे पढ़ना है आपको सामवेद से मिल गया। पढ़ते समय कौन सा रिचुअल्स करना है आपको यहाँ से मिल गया। और अथर्ववेद से क्या मिल जाएगा? जादुई और आकर्षण, और किसके बारे में? नॉन आर्यन कम्युनिटी, इसको हम बार बार जोड़ दिए हैं। किसके बारे में लिखा हुआ रहेगा तो अपने कम्युनिटी को नॉन आर्यन कम्युनिटी से कैसे बचाने के लिए है पहला चीज़, उसको अपने से दूर कैसे रखना है उसके लिए क्या मंत्र का उपयोग करें, दूसरा चीज़। और तीसरा चीज़ इसमें क्या आपको करने के लिए है कि अगर उन लोग हमारे कम्युनिटी में आना चाहें, पानी पीजिए तो आप, अगर हम लोग अगर उन लोग हमारे ग्रुप में आना चाहे तो कौन सा मंत्र वंत्र का यूज करके ला सकते हैं, इसका कहाँ पे डिटेल है तो अथर्ववेद में, इसको आप लिख सकते। <coughs> हो गया। तीन बोले थे क्या, क्या बोले थे, क्या क्या क्या? हाँ, नॉन आर्यंस को अपने ग्रुप में लाने से बचाने के लिए क्या क्या मंत्र यूज करना है, ठीक है ना, उनसे बचने के लिए क्या क्या यूज करना है, और अगर उनको कन्वर्ट करना है नॉन आर्यंस को आर्यंस में तो कौन सा, ठीक है, यूज करना है। हो गया ये, बहुत इजी क्वेश्चन है ये। कौन सा सही हुआ था ना? आ, जैसे ही हम लोग बात करते हैं वैदिक रिलीजन के बारे में, तो वैदिक रिलीजन मेरा क्या था, तो मेनली सेक्रीफाइसल रिलीजन था। सेक्रीफाइस क्यों करना था हम लोग को? अर्थली प्लेजर के लिए, ताकि हम लोग का क्या हो जाए तो रिबर्थ ना हो, ताकि हमारा रिबर्थ नहीं हो, ठीक है। सेक्रीफाइसल प्रैक्टिसेस को ही हम लोग क्या बोलते थे, तो कर्मा। बात हो रहा है यहाँ पे कि प्रारंभिक वैदिक आर्यों का धर्म क्या था? भक्ति। भक्ति कब से आया? हाँ बहुत अच्छा, नाइन्थ से टेंथ सेंचुरी बीसी या फिर एडी, एडी से, ठीक है ना। लाने का श्रेय किनको जाता है? शंकराचार्य को जाता है, ठीक है ना। भक्ति हो गया। इमेज वर्शिप इंडिया में कब से आया? गुप्ता काल से आया। इमेज वर्शिप कब से आया? तो गुप्ता काल से आया, ठीक है, थैंक यू। इसके बाद यज्ञ तो होता ही था, तो वर्शिप ऑफ नेचर और यज्ञ, यही राइट आंसर हो सकता है। नॉर्मल इसको छाटने का अगर चाहें तो जहाँ जहाँ हमको भक्ति दिख रहा है उसको काट देंगे पहले। इमेज एक ही जगह दिख रहा है तो कैसे, जहाँ जहाँ एक ही जगह दिख रहा है इमेज, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। लिखना था क्या कुछ, क्या लिखना था बोलिए? लिख लीजिए कि ये इमेज वर्शिप इंडिया में आ, कब शुरू हुआ है, तो गुप्ता काल से शुरू हुआ है, ठीक है। और भक्ति कब से शुरू हुआ है, तो नाइन्थ टेंथ सेंचुरी, और लिख लीजिएगा नाम क्या, तो शंकराचार्य। हो गया ना।
देखिए जो पी वाई क्यू को पढ़ा होगा, पी वाई क्यू के ऑप्शन को पढ़ा होगा, वो आराम से इसको टिक कर लेगा, नॉर्मल सा बात। हाँ हो गया ये, इसमें कुछ डिस्कशन नहीं करना है। और जितना उपनिषद लिखवाए हैं, एक जो लास्ट वाला क्या था वो, उसको सर्च कर लेना है, ठीक है, हमको भी बतलाना है उसके बारे में कि क्या था। हम्म, ऋग्वैदिक आर्यों और सिंधु घाटी के लोगों की संस्कृति के बीच अंतर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Rigvedic Aryans used the coat of mail and helmet in warfare, whereas the people of Indus Valley civilization did not leave any evidence of using them. Correct? नहीं, हम तो ऐसा बोले, हमको पता ही नहीं है इसको, हमको नहीं पता है, हम इसमें यस और नो दोनों हम में हम हैं। जब हम पेपर बनाएंगे तो हम ऐसे ही करेंगे इसको कि हमको एग्जैक्टली हम कहीं पढ़े ही नहीं है इसके बारे में, तो मे बी it yes और नो, हमको कन्फ्यूजन है, बट हम आगे बढ़ेंगे फिर। Rigvedic Aryans knew gold, silver and copper, पता था क्या इन लोग को? ऋग्वैदिक आर्यंस को कॉपर नहीं पता था? नहीं नहीं, हाँ। इसके बाद Indus valley people knew only copper and iron. अब हमको पूरा कंफर्म है कि ऑप्शन नंबर टू क्या है, गलत है। अब हम इसमें ऑप्शन नंबर टू देखेंगे, इसको हम नहीं करने वाले, इसको हम नहीं करने वाले। अब हम या तो ऑप्शन ए मेरा सही होगा या ऑप्शन सी, और हमको ऑप्शन ए के बारे में आइडिया नहीं है कुछ अभी तक। थर्ड पढ़ेंगे, Rigvedic Aryans had domesticated the horse whereas there is no evidence of IVC people having aware of this animal. वो ऐसे खींच करके जो लपेटे हुए हैं ना, जान मार देंगे आपको। अरे भाई, ऋग्वैदिक आर्यंस को नहीं पता था वो आए कैसे थे। हम जो आपको इमेज जो दिखलाते हैं कि देखिए, हम एक फनी बात भी बोले थे कि महाभारत वाला इमेज लगा दिया है, क्यों? कि आपको याद रहे सब चीज़। मजाक करने कोई हमको है ही नहीं, हम नॉर्मली सब चीज़ टॉपिक का ही बात करते हैं। तो ऋग्वैदिक आर्यंस घोड़ा से आया था ना भाई, सेंट्रल एशिया से कैसे आ जाएगा? तो ए ऑप्शन के बारे में हमको क्या पता चलेगा सही है। अब हमको पता है कि थर्ड ऑप्शन जरूर सही है, तो ऑब्वियस सी बात है कि थर्ड ऑप्शन वाला बस यही है, और साथ में वन हमको पता चल गया कि सही है। तो वो उसको थोड़ी ना कंसीडर करते हैं, सुर, जो जो सुरकोटदा में मिला है उसको थोड़ी ना हम लोग वो करते हैं, लेके चलते हैं, नहीं लेके चलते हैं। हम तो यही बात बोले हैं कि ये तो, ये तो बहुत बड़ा डिस्कशन का बात है।
घोड़ा का प्रमाण के बारे में, क्योंकि एक ही मिला है सिंपली। तो ये जो पहला पॉइंट अब है, अब इसको हम नोट्स में लिखेंगे। अच्छा कि Rigvedic Aryans use the coat of mail and helmet in warfare, वो लोग वारफेयर खेलता ही था, ये तो इसका तो प्रमाण मिला है ना कि आर्यंस लोग वारफेयर खेलता था, बट उन लोग कोट का यूज करता था, हेलमेट का यूज करता था, हमको पता ही नहीं है क्योंकि कोई बुक में लिखा हुआ नहीं था। बट अब यूपीएससी ऑप्शन के थ्रू हमको बतला दिया है, तो अब हम बोलेंगे कि भाई करता था, क्योंकि पहले किसी बुक में ये चीज़ लिखा हुआ ही नहीं था। तो ऐसे करके आपको ऑप्शन को भी क्या करना है, एलिमिनेट करने के लिए है स्मार्टली। हो गया। <clears throat> इसको क्या लिखना है, तो क्वेश्चन तो आपको मिल ही जाएगा, इसमें तो कुछ बताया ही नहीं है वैसे, बस एलिमिनेशन बतलाए हैं कैसे एलिमिनेट करते हैं। हमको बस इसमें कंफर्म रूप से ये पता था कि ऋग्वैदिक आर्यंस जो थे हॉर्स को पालते थे, लेकिन आईवीसी के लोग इसके बारे में कुछ पता नहीं था, और ये हमको पता था, थर्ड इसके बारे में हमको पता ही नहीं था। हो गया ये। <clears throat> क्या ख़त्म हो गया आपका चैप्टर वैदिक। तो वैदिक का इम्पोर्टेंस समझ रहे हैं कितना है, बस इतना। अ, दस क्वेश्चन अभी तक, कितना साल में, इक्कीस बाईस साल में दस क्वेश्चन। तो क्लियर कट पता होना चाहिए। ऐसे करके एनालाइज करना होता है इंपॉर्टेंट टॉपिक। सात क्वेश्चन किससे आया है तो आईवीसी से, और आईवीसी के पहले जो पढ़े थे वहाँ से अभी तक, तो वो जो कोई पूछता है हमसे कि कितना साल पहले, तो हम नहीं बतला पाते हैं। बीपीएससी में पूछता है, इसे तो पढ़ाया गया है, इसे तो पढ़ाए हैं। हाँ, मेंस में पूछता है, मेंस में, बट प्रीलिम्स में नहीं, दो हज़ार एक के बाद से नहीं। ठीक है, चलिए अब क्या है कि द कॉन्सेप्ट ऑफ अनुव्रत, तो अनुव्रत का शाब्दिक अर्थ और कहाँ हम लोग इसको पढ़े हैं अनुव्रत। हाँ, अनुव्रत क्या क्या होता है? अहिंसा, सत्य, असत्य नहीं भाई, सत्य के साथ असत्य कैसे हो जाएगा? अपरिग्रह और क्या? बहुत अच्छा है यार, बच्चा लोग आप काफ़ी अच्छे हैं आप लोग, याद है आप लोग को है, फिर नंबर क्यों नहीं आया? हाँ सही है, अच्छा है आप लोग। ठीक है, तो, अ, शुरू का जो चार है ये किसके द्वारा दिया गया था, और लास्ट वाला ब्रह्मचर्य महावीर, ठीक है ना। तो ये किससे जुड़ा हुआ है तो भैया जैनिज्म से। क्लियर। लिखा था क्या किसी को? नोट्स में लिखा हुआ है।
हाँ, which one of the following is not. अब देखिए यहाँ से कितना क्वेश्चन आता है, चालीस क्वेश्चन था ना, अठारह से लेकर के चालीस, मतलब बाईस क्वेश्चन। इसका मतलब क्या है कि बुद्धिज्म और जैनिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको छोड़ करके एग्जाम में हम नहीं जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि बाईस साल में बाईस बार पूछा है, मतलब एक क्वेश्चन मतलब दो नंबर, सिंपल। कैसे एनालाइज कर देना रहता है। Which one of the following is not a part of early Jain literature. Hmm, Therigatha होता, थेरी गाथा वो बुद्धिज्म का है, होता क्या है वो? एक होता है थेरी घाटा, एक होता है थेरा घाटा। लिखिए, हाँ क्या, एक होता है क्या तो थेरी घाटा, एक क्या होता है तो थेरा घाटा। दोनों कहानी ये है कि जब चैत्य जो होता है ना, चैत्य जहाँ पूजा होता है इन लोग का, बुद्धिज्म लोगों का, तो एक पोयम के माध्यम से या फिर गाना वाना लोग गाता है ना, भक्ति सॉन्ग वैसा, तो जो लेडी गाती है उसको थेरी घाटा, और जो लेदा सॉरी जो अरे मतलब वही जो जेंट्स गाता है उसको क्या बोलते हैं तो थेरा घाटा। ठीक है, तो ये लिख लीजिए, थेरी घाटा और थेरा घाटा। हाँ फिर थेरा, हाँ तो भूलिएगा नहीं इसलिए हम बतलाएं, ऐसा कुछ नहीं था कि हम कुछ हो गया। अब ये जो कल्प सूत्र मतलब पता है क्या होता है? कल्प सूत्र का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? कल्प सूत्र का आ, हमेशा हम शाब्दिक अर्थ के बारे में इसलिए बोलते हैं कि वहाँ से गेस करने में आसान होता है आंसर। कोई भी चीज़ों का शाब्दिक अर्थ सीखिए, उससे क्या होगा कि आपका वोकेबुलरी बढ़ जाएगा हिस्ट्री का, नहीं भी आता हुआ चीज़ों को आप वर्ड के माध्यम से टिक कर सकते हैं। कल्प सूत्र का मतलब होता है बायोग्राफी। क्या होता है तो इसका मतलब बायोग्राफी। तो सिंपल सा बात है कि बृहत कोई इंसान रहा होगा जैनिज्म से रिलेटेड, उसका बायोग्राफी किसमें लिखा गया है तो बृहत कल्प सूत्र में। जैन का बारह अंग और बारह उपांग होता है, होता है ना, ये दोनों का दोनों जो है ना अंग है, ये इसको मेंशन कर लीजिए खुद से। बृहत का भाई ऐसा ही तो होता है ना कि कौन वाला अंग का पार्ट है, अंग बारह अंग होता है ना और बारह उपांग जैनिज्म का, तो अंग का दो पार्ट है बस, हो गया। अब तो हो गया होगा।
ये भी क्वेश्चन रिपीट किया है यूपीएससी में, दिखलाएंगे थोड़ा दिन बाद, थोड़ा देर बाद। इसमें क्या है, which of the following were common to both Buddhism and Jainism. निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान था? तो हम हमेशा क्या बोलते थे आपको कि कंपेयर करके पढ़ना है दोनों को। तो पहला क्या है कि avoidance of extremities of penance and and enjoy me. बहुत खतरनाक सा वर्ड है इंजॉय मी, ऐसा लिखा तो नहीं होगा, इंजॉय मी कैसे होता है? पेनेंस वर्ड हम यूज करते थे आपके नोट्स में जैनिज्म में। तो क्या है ना कि ज़्यादा पेन में भी आपको नहीं रहने के लिए है और ज़्यादा इंजॉय मी में भी नहीं रहना है। इंजॉय मी नहीं, इंजॉयमेंट होगा वो, ठीक है ना, इंजॉयमेंट होगा। टाइपिंग इधर है शायद, इंजॉयमेंट मतलब ना ज़्यादा मस्ती में और ना ज़्यादा पेन में, गश्ती में। आपको कहाँ रहना है तो मिडिल पाथ। ये कौन बात बोलता है तो आपका बुद्धिज्म। लेकिन ये तो कॉमन नहीं हुआ ना, ये गलत है, क्योंकि एक में तो भाई एक्सट्रीम पेनेंस का बात किया गया है और एक में मिडिल पाथ का बात किया गया है, तो कॉमन चीज़ है ही नहीं। इसको हम लोग क्या करेंगे तो गलत कर लेंगे। आ, वेदों के प्रमाण के प्रति उदासीनता जो है, indifference to the authority of the Vedas. भाई जो भी हेटेरोडॉक्स सेक्ट रहेगा उसका मतलब ही क्या होता है, वेद को वो नहीं मानने वाला, ये सही है। इसके बाद वेद में ही लिखा हुआ रहता है रिचुअल्स, इसको भी भाई नहीं मानेगा। दोनों दोनों का एक मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है अहिंसा, तो भाई इसका भी तो टू थ्री और फोर, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। क्लियर हो गया ये। इस ऑप्शन को जब पहली बार क्वेश्चन आया था तब तक के सिलेबस में नहीं था, अब हर एक का नोट्स का सिलेबस में रहता है और आज से मेरे नोट्स में भी रहेगा, इसको आप मेंशन कीजिए, ठीक है। उसमें नहीं था। आ, Avalokiteshvara was also known as, अच्छा बोधिसत्व का वर्ड का मीनिंग तो हम बतला दिए थे कि वो, अरे बतला दिए थे ऐसे ऐसे क्या बतलाया हुआ है, वो हमको याद रहता है जो बतलाया है। बाकी इस ये स्पेस छोड़ा हुआ था वो भी हमको पता है कि इसको अब हमको क्वेश्चन के माध्यम से बतलाना है। बोधिसत्व मतलब बतलाए थे। यहाँ से बहुत सारा क्वेश्चन बन सकता है। ये महायान, हीनयान और कौन कौन सा होता है, वज्रयान तो बात ही नहीं करना है, गुप्ता पीरियड में बात करेंगे। महासांघिका और स्थिरवादी, ये जो बोधिसत्व का जो कॉन्सेप्ट है ये कहा, ये किससे रिलेटेड है?
ये बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है भाई। इसमें क्या बतलाए थे ना हम, इसमें बतलाए थे कि जो महायान है, हिंदू हिंदुइज्म में क्या होता है कि भगवान का इतना बोले थे ना कि अभी कल्कि अवतार आने वाला है ऐसे करके, उसी टाइप से इन लोग का भी आने वाला है मैत्रेय करके। तो भाई इसके पहले भी तो भगवान हुआ, जब अवतार अब आने वाला है तो अभी से पहले भी क्या होगा, तो अभी से पहले भी क्या होंगे, तो भगवान होंगे। ये सब भगवान का नाम है उन लोग का। कौन कौन सा, मैत्रेय के पहले कौन कौन से भगवान होंगे, तो एक वज्रपानी होंगे, एक मंजूश्री होगी होगी होगा, एक क्या है तो पदम पानी। पदम पानी का ही नाम क्या है तो अवलोकितेश्वर है। तो पहला पॉइंट यही लिखिए, पदम पानी का ही नाम क्या है तो अवलोकितेश्वर है। ठीक है, पहला चीज पदम पानी कौन है तो अब पदम पानी का काम क्या है, वो, वो, वो करता क्या है, तो गाइड करता है, गाइड, गाइडर। लाइफ में कैसे क्या रहना है, ये सब भगवान आपको क्या दिखलाएंगे तो राह दिखलाएंगे। पदम पानी और अवलोकितेश्वर दोनों एक ही हैं, काम क्या है तो गाइडर काम। जैसे हम लोग में होती है ना सरस्वती जी, विजडम, विजडम की क्या आ, आ, मतलब गॉडेस, तो मंजूश्री वही है। क्या है तो विजडम की गॉडेस, गॉड या गॉडेस कुछ भी, विजडम, विजडम के भगवान कौन है तो मंजूश्री है। इसको मेंशन करना है। ठीक है, अगर हम लोग कॉम्पेशन का बात करें, हम लोग का कॉम्पेशन का देवता कौन है, हम लोग का हिंदू का कॉम्पेशन, कुछ गलती वलती हुआ तो माफ़ी वाफ़ी कर दें वैसा, शायद पार्वती जी को बोलते हैं, पार्वती को शायद, हमको नहीं पता। तो वज्रपानी जो है ना वो कंपेशन के देवता हैं, मंजूश्री विजडम का, पदम पानी जो है गाइडर हैं, और मैत्रेय आने वाले हैं फ्यूचर गॉड, फ्यूचर बुद्धा। इतना भी पता रहेगा तो आप आगे का क्वेश्चन कर लीजिएगा। कॉम्पेशन मतलब माफ़ी वाफ़ी, जो माफ़ी वाफ़ी दे दे आसानी से, ठीक है ना। शायद शिव, शिव जी माफ़ी, हाँ शंकर जी, वो उसी टाइप के कुछ, वज्रपानी, ठीक है ना। कॉम्प बोधिसत्व मतलब जब हीनयान महायान में धर्म टूट गया, कौन, बुद्धिज्म, तो हीनयान बोले कि भाई आ, हम लोग का ना जो भगवान, जो बुद्ध हैं वो नॉर्मल इंसान नहीं है, वो भगवान है, पहली बात। क्या हाँ तो महायान नहीं बोले हैं ना, हीनयान थोड़ी ना बोले। महायान वाले क्या बोले हैं, तो क्या है तो भगवान है। और भगवान का कॉन्सेप्ट क्या होता है कि वो कभी पैदा नहीं लेते हैं, अवतार लेते हैं। तो अवतार एक बार नहीं लेते हैं, दस बारह बार पहले भी और बाद में भी लेंगे अवतार। इसलिए धर्म में क्या बनाए रहिए तो आस्था बनाए हुए रहिए। ये कॉन्सेप्ट किसका था तो महायान का। और जो हीनयान में क्या बोला गया कि वो नॉर्मल इंसान थे, उनका कुछ इथिकल मैसेज है, उसको आप क्या कीजिए तो फॉलो कीजिए। और उनको निर्वाण का प्राप्ति हो चुका है, मतलब कि निर्वाण मतलब क्या है कि वो जन्म मरण से मुक्त हो चुके हैं। और महायान क्या बोलता है कि वो निर्वाण उनको कैसे मिलेगा, वो तो भगवान है, वो आते रहेंगे। समझ में आ रहा है बात? तो बोधिसत्व मतलब कि भगवान का पहले भी जन्म हो चुका है बहुत डिफरेंट डिफरेंट अवतार में, और आगे भी होगा। तो हाँ बोलना रहता है कि कितना मुंडी हिला है, ठीक है, हो गया ये। चलिए नेक्स्ट है ये, the concept of eight fold path forms the theme of. Eight fold path का जो क्या था एट फोल्ड पाथ, सम्यक दृष्टि, सम्यक ज्ञान, सम्यक विचार, सम्यक एक्शन, ऐसा कर करके जो पूरा का पूरा था, ठीक है ना। सम्यक व्यवसाय मतलब पेशा भी आपका अच्छा होना चाहिए। एक किसमें बताया गया था, कहाँ हुआ था ये? सारनाथ, ठीक है। महापरिनिर्वाण किसको बोलते हैं? हाँ, भगवान का जाना, मतलब बुद्ध भगवान का जाना, उसको क्या बोलते हैं तो महापरिनिर्वाण। दीपवंश और महावंश श्रीलंका का क्या है तो ये टेक्स्ट है, ठीक है ना, इसको लिखिए। किसका आप बताइए ना, डी होगा, धर्मचक्र परिवर्तन। आ, गलत किया हुआ है, कोई बात नहीं है, फिर भी कुछ ज़्यादा कुछ नहीं बिगड़ने वाला, बस कोई दिक्कत नहीं ये, ठीक है। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का डी उन लोग ए समझ लिया है, बाकी समझ गए हम, ये मेरा डी को ए समझा होगा, समझ गया। तो धर्मचक्र परिवर्तन हो गया, ये क्लियर है। हाँ, ये जो दिव्य दिव्यावदान है ना, वो फाइव टू सिक्स बी सी में डेवलप हुआ था, five to six B C time में। ये भी कोई उन लोग का किताब है, ये डेवलप हुआ था कब तो फाइव टू सिक्स बी सी में। क्या इंडिया का ही था, बस ये डेवलप कब हुआ था इसके बारे में आप लिख सकते हैं, बाकी इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। दिव्यावदान भी एक बुक है, पहला चीज़ रिलेटेड किससे है तो बुद्धिज्म से, डेवलप कब हुआ है तो फाइव टू सिक्स बीसी में। और बाकी महावंश एक कर लीजिएगा, दीपवंश कर लीजिएगा, जो कि कहाँ का है तो आपका श्रीलंका का है। इतना महापरिनिर्वाण का मतलब समझ में आ ही गया। और धर्मचक्र परिवर्तन सूत्र के बारे में भी आपको पता ही है। नहीं नहीं बीसी, हाँ ठीक हो गया ये। चलिए, which one of the following initially the most powerful city state of India six century BC. Bharat uh, Bharat का सबसे शक्तिशाली नगर कौन सा था पहले? सब मगध को टिक किए थे। आप क्या? काशी, काशी। तो क्या हुआ था कि पहले काशी सबसे क्या था, स्ट्रांग था, फिर प्लस एक, एक और कौशल था, कौशल, कौशल, इसको जीता कौन था? मगध। मगध का कौन तो अजात शत्रु, वो बाद में आ जाएगा कॉन्सेप्ट ये सब। अजात शत्रु, जब अजात शत्रु इन लोगों को जीत गया कौशल प्रदेश को और काशी को, तब जाकर मगध मजबूत हुआ था। इसको लिख लीजिए, कौशल और कौशला डायनेस्टी और काशी दोनों कैसे है, उसको जीतने के बाद उसका एरिया काफ़ी बढ़ गया था मगध का, तब मगध जाकर क्या हुआ था सबसे टोटल महाजनपद कितना है, हो गया ये। आगे बढ़े, इसका सबका सही हुआ है क्या? क्या ऑप्शन में टिक किए हैं आप? इसका यूपीएससी आंसर वन लिया है, हम इसलिए बोले हैं कि सी और डी दोनों को क्या करना है, सही करना है। जब ये पेपर पूछा गया था उस समय यूपीएससी अपना आंसर के निकालता नहीं था, तो ये जो हम नहीं पढ़ाए हैं ना आप लोगों को फादर मदर का कॉन्सेप्ट, इसलिए नहीं पढ़ाए हैं क्योंकि जो लिच्छवी प्रमुख चेटक की पुत्री थी कि बहन थी, कंफ्यूजन है भाई, तो हम क्यों पढ़ाएं, नहीं पढ़ाएं। रेखी क्वेश्चन यही आया हुआ था, इसलिए नहीं पढ़ाया गया था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, इसका है तो डी सही माना गया है, ठीक है। तो, तो नहीं हम लिखे हैं, ऐसा कुछ नहीं होना है, हम सी और डी दोनों लिख करके भेजे थे, दोनों सही होगा, ठीक है। तो ये चीज़ है।
और बाकी तो ऑप्शन नंबर टू और थ्री तो अंधा को भी पता चल जाए देख करके कि सही है कि भाई गौतम बुद्ध की माँ कौशलन राजवंश की राजकुमारी थी, चलो सही है। इसके बाद Parshvanath the twenty third Tirthankara belong to Banaras, ठीक है ना, थ्री। तो थ्री वाला हमको तो बस एक ही पता था वैसे, जिस समय हम सॉल्व कर रहे थे, बस थ्री। हमको इसमें भी कन्फ्यूजन था कि हम पढ़ते नहीं थे, इसको भी नहीं पढ़ते थे हम। तो थ्री वाला हम देखते थे थ्री वाला कौन है, तो थ्री वाला ए भी है और ए भी है, तो हम दोनों टिक मारेंगे, दोनों मेरा सही होगा क्योंकि सी और डी सही रहता है। और ये जो उसकी मदर किस वंश की थी हमको नहीं पता था पहले, अब पता है। हो गया ये। <clears throat> चलिए, हाँ तो बी तो गलत है, सी और डी सही था, मारेंगे उसको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। आ, ये नॉर्मल सा क्वेश्चन है कि तक्षशिला का प्राचीन शहर जो है कहाँ पे स्थित है। लोकेशन से क्वेश्चन आ रहा है ना, देख रहे हैं ना कहाँ पे है, तो इंडस और झेलम के बीच में है, नॉर्मल इंडस और झेलम के बीच में। अनेकांतवाद का मतलब क्या होता है आप बताइए।
एक चीज के बारे में
स्यादवाद
मतलब सही और गलत नहीं होता है, दोनों हो सकता है।
तो ये कहाँ का था, तो जैनिज्म। हम्म, ये भी बतलाया हुआ था। धर्म और रीत भारत के प्राचीन वैदिक सभ्यता के एक केंद्रीय विचार को दर्शाते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Dharma was a conception of obligations and of the discharge of one's duties to oneself and to other. धर्म क्या था? धर्म कब से शुरू हुआ? मौर्य काल से। कि हाँ, धर्म मौर्य काल से। उसको पहले सेक्ट बोलते थे, पंथ। क्या बोलते थे उसको? सेक्ट, ठीक है ना। हम क्या आपको वर्ड यूज किए थे कि हेटेरोडॉक्स सेक्ट यूज किए थे, धर्म नहीं यूज किए थे। तो धर्म वाज बाद में ना हम लोग को पता चला कि वो धर्म है, जैनिज्म धर्म है, ठीक है ना। तो dharma was a conception of obligation and of the discharge of one's duties to oneself and to other. इसका मतलब क्या है कि धर्म क्या है कि आपको अपने लिए क्या करना है और सोसाइटी के लिए क्या करना है। जैसे कि मानिए कि शूद्र है, उसका क्या धर्म क्या है? धर्म मतलब क्या? कर्म, ड्यूटी। धर्म इन द सेंस क्या है अभी तो ड्यूटी है, तो सही है। और इसके बारे में आपको बता ही थे कि जो जिस समय तक धर्म नहीं आया था उस समय तक ऐसा कुछ नहीं था। मतलब हम लोग का जो वर्ण व्यवस्था था नेचुरली बस आपको नेचर के प्रति सही रहना है, सिंपल सा। अगर आप जैसा काम कीजिएगा आपका वर्ण क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। पहले तो काफ़ी फ्लेक्सिबल था वर्ण व्यवस्था। तो Rita was the fundamental moral law governing the function functioning of the universe and all all and all it content, मतलब कि नेचर के बारे में चीज़ है। तो दोनों क्या है, तो ये सही है। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, बोथ वन एंड टू, ठीक है, हो गया। तो रीटा मतलब क्या होता है? नेचुरल ऑर्डर, नेचुरल ऑर्डर। और धर्म मतलब क्या होता है? टिल मौर्य कर्म, ठीक है। धर्म ही क्या है? कर्म है, नेचुरल ऑर्डर। ये क्वेश्चन देखिए, एक किसका सही हुआ, क्या मतलब इसका पीछे का लॉजिक बताइए। हम्म, अच्छा, इसका किसी का सही हुआ कैसे? तीस क्वेश्चन बनाना है उस उस अकॉर्डिंग। अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, हम बता देते। इसमें क्या है ना, आ, आ, भगवान बुद्ध की छवि को कभी-कभी भूमि स्पर्श मुद्रा नामक हस्त मुद्रा के साथ दिखाया जाता है। यह प्रतीक है। जो पद्म पानी है ना, उसका पेंटिंग बनाया गया अजंता केव में, ये वही चीज़ का है। पद्म पानी कौन है तो बुद्धिज्म। पहले ये लिखिए, अजंता केव में जो बनाया हुआ पेंटिंग है पद्म पानी का, पद्म पानी का कहाँ पे तो अजंता केव में, इसको आप मेंशन कर लीजिए। और यूपीएससी सिर्फ इंटरेस्टेड पता है किसमें है? पद्म पानी में ही, बस, बाकी वो कुछ नहीं क्वेश्चन पूछ रहा है, आपको हम दिखला देंगे ये चीज़। ये भी पद्म पानी से ही था रिलेटेड। इसके पहले वाला भी जो क्वेश्चन क्या आया था तो पद्म पानी को और क्या बोलते हैं हम लोग? अवलोकितेश्वर। पद्म पानी इन द सेंस क्या? गाइड, जो गाइड करता हो। एक और क्वेश्चन आएगा वो भी पद्म पानी पे ही आएगा। बाकी जो तीन क्वेश्चन आएगा वो किसी से नहीं बनेगा, उसको बस ऐसे ही कर लेना है भाई। तो ठीक है, हो गया ये। इसमें क्या हुआ था ना कि एक अप्सरा थी, नाम है उसका मारा, मारा। तो वो क्या हुआ था ना कि वो फिजिकल प्लेजर देना चाहती थी भगवान बुद्ध को। तो भगवान बुद्ध क्या बोले कि पृथ्वी को साक्ष्य मतलब साक्षी रखें और बोले कि वो मेरी पवित्रता को भंग करने आई थी, बट हम अभी भी क्या है तो पवित्र हैं। कहानी है बुद्धिज्म से रिलेटेड। तो Buddha's calling of the earth to witness his purity and chastity despite the temptation of Mara. Mara क्या है तो एक अप्सरा है, परी वरी टाइप का, ठीक है ना, पापा की परी नहीं, परी, सिंपल परी, जो इंद्र विंद्र को परेशान करती है ना, वो ऐसा वाला परी। तो वो सबको परेशान करने की कोशिश की है, इनको भी, बट ये परेशान नहीं हुए। और इसका साक्ष्य कौन है? ये धरती, ये अर्थ। तो यही इसी मुद्रा को दिखलाने के लिए अजंता में एक बहुत सुंदर पेंटिंग किया गया है। अभी जाइए घूमिए देखिए तो अच्छा लगेगा। क्लियर है ये? स्टोरी लिख सकते हैं खुद से।
अब एक चीज़ यहाँ पे और है कि मारा हो सकता है कि नहीं भी आई होगी इनके पास, लेकिन जो अर्थली प्लेजर का जो बात हो रहा था ना, जो कि किस में हो रहा था तो हम लोग का वैदिक रिलीजन में, उसको बतलाने के लिए ऐसा कुछ कहानी वहानी शायद लिखा हुआ होगा, नहीं भी हो सकता है <clears throat> कि भाई हम लोग कोई भी अर्थली प्लेजर नहीं चाह रहे हैं। चलिए, with reference to the history of ancient India, which of the following was were common to Buddhism and Jainism? Question repeated है, सेम क्वेश्चन है, मतलब चालीस क्वेश्चन में भी देख रहे हैं कि दस क्वेश्चन आठ क्वेश्चन रिपीट कर जा रहा है। का, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सबको पता है इसका आंसर क्योंकि पहले डिस्कस हो चुका है। निर्वाणा का मतलब क्या होता है भाई? दुनिया में दुख है, दुख बहुत नहीं, वैसे नहीं बोलना रहता है। अ, दुनिया में दुख है, दुख, दुख अकेले नहीं है, दुखों का समुदाय है। हर एक दुख का एक कारण है क्या? इच्छा का होना। जिस समय इच्छा मर जाता है इंसान का दुख खत्म हो जाता है, ऐसे पूरा बोलना रहता है। तो इच्छा की लौ का बुझना ही को हम लोग क्या बोलते हैं? निर्वाण। ठीक है, किसी को प्राप्त हो तो बताना क्या है इसमें। तो भगवान बुद्ध के बाद किसी को शायद प्राप्त नहीं हुआ है ये चीज़ बुद्धिज्म में। हो चुका आपको? अच्छा अच्छा ठीक है। अब नेक्स्ट वही है, <clears throat> अब ये जैनिज्म से है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन जैन सिद्धांत पर लागू होता है? जैन थोड़ा सा क्या है, काफ़ी एक्सट्रीम है, इतना दुखी क्यों बैठे हुए हैं। नेक्स्ट वही है कि कर्मों को नष्ट करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? तो तपस्या करना है। एक्सट्रीम पेनेंस के थ्रू ही आप क्या कर सकते हैं, अ, कर्मों को नष्ट कर सकते हैं। कैसा कर्म? जो खराब वराब हुआ होगा। तो खराब कर्म को नष्ट करने के लिए यहाँ पे क्या है, तो के एफ सी है, राइट नॉलेज राइट फेथ। ठीक है, इसके बाद क्या है कि every object even the smallest particle has a soul. सब चीज़ में आत्मा है, कण कण में विद्यमान है, ठीक है ना, ये चीज़। थर्ड पॉइंट है karma is the bane of the soul. कर्म क्या है? आत्मा का अभिशाप है, और जब तक हम कर्म को ख़त्म नहीं करेंगे तो जो सोल के ऊपर जो अभिशाप दिया हुआ है उसको हम लोग ख़त्म नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे कॉन्सेप्ट किसका है? तो जैनिज्म का है। तो वन टू थ्री। और चैत्य के बारे में पता ही है, चैत्य क्या होता है? हाँ, जहाँ पे प्रेयर ऑफर करते हैं, अ, जो भी बुद्धिस्ट मॉन्क वॉन्क है वहाँ पे। और विहारा क्या होता है? जहाँ पे मो-, अ, मॉन्क और नन लोग जहाँ पे रहती हैं, मतलब हाँ रेस्टिंग, हाँ रेस्टिंग। इसके बाद स्तूपा में क्या है, तो जो उनका रेलिक्स वेलिक्स है, जो कुछ जुड़ा हुआ चीज़ है वो रखा हुआ रहता है, उसको बोलते हैं। तो ये तो नॉर्मल सा आंसर क्या है कि chaitya is a place of worship while vihara is the dwelling place of the monk. हो गया ये।
ये जब जनपद पढ़िएगा तो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, बट फिर भी आपको जनपद अब आने वाला है तो अभी से ही हम ये टेस्ट सीरीज आपका, ठीक है। तो इसमें क्या है, हाँ ये अवंती, गंधार, कौशल और मगध। भगवान ये बुद्ध के पास कौन सा कार था? हाँ, हम्म, किस कार से मूव करते थे भाई? पाटलिपुत्रा में थे। और ये जो गांधार है काफ़ी दूर है अफगानिस्तान साइड में, तो जा तो जाएंगे कैसे नॉर्मली? तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा मेरा। कौन सा ऑप्शन गलत हो जाएगा? तो आप लोकेशन देख के कॉमन सेंस से यूज कर सकते हैं। अवंती, कौशल और काशी तीनों का ना लड़ाई था मगध से, और वो मगध में ज्ञान प्राप्त किए थे। तो भाई वहाँ जाकर ज्ञान देंगे ना तो उनको कोई ज्ञान दे देगा वहाँ, तो वहाँ कोई नहीं जाएंगे वो। तो ये, ये भी गया। कौशल और मगध क्या हो जाएगा? तो अब मगध कौशल को क्या कर लिया है, जीत लिया है अवंत, अवंती को बाद में। तो मेनली ऑप्शन फोर तो सही है ना, एकदम सही है। तो पहले फोर फोर वाला खोजना है आपको, तो फोर आपको यहाँ पे दिखता है, तो फोर एक यहाँ और एक फोर यहाँ दिखता है। नॉर्मली हमको पता है कि अवंती तो जा नहीं सकते हैं भगवान, तो थ्री एंड फोर मार के निकल लेंगे। इसका कोई प्रूफ और कोई किताब में लिखा हुआ नहीं रहेगा कैसे क्या करना, कोई बुक में नहीं, तो common sense. The concept of Bodhisattva, Bodhisattva कितना बार आ रहा है वर्ड यूज, ठीक है ना। The concept of Bodhisattva is a central to the Hinayana sect of Buddhism. अब हमको बतलाना है कि जो पहला डिफरेंस हुआ था, बाइफर्केशन जो पहला हुआ था बुद्धिज्म का, वो क्यों हुआ था। खड़ा होइए गौतम, आपका नाम गौतम, इसका भी नाम गौतम, आप ही गौतम है, बोलिए। पहला जो हुआ था बाइफर्केशन बुद्धिज्म का, वो क्यों हुआ था? क्या क्या? अच्छा, हार्ड किया जानी हमको क्या थोड़ा, ठीक है, इसलिए पहला हुआ था। दूसरा क्यों हुआ था कि भगवान बुद्ध को,
और
हम्म, तो ये हीनयान का कॉन्सेप्ट नहीं है, किसका है तो महायान का है, ठीक है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन। तो ये क्या हो जाएगा, तो गलत है ना, फर्स्ट फर्स्ट गलत है, तो जो फर्स्ट यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, या तो ऑप्शन बी या ऑप्शन सी। इसके बाद एक यही है कि बोधिसत्व जो है ना, आत्मज्ञान की ओर अग्रसर एक दयालु व्यक्ति है। मतलब बोधिसत्व मतलब पता है क्या, पहला चीज़ तो वो जो हम बतलाए थे क्या, कि भगवान के बारे में बोले कि पहले भी भगवान हैं आगे भी हैं। सेकेंड कॉन्सेप्ट एक और है बोधिसत्व का, कि जिसको खुद निर्वाण प्राप्त हो चुका है वो दूसरों को निर्वाण में हेल्प कर सकता है। तो एक ही किताब में दो मीनिंग है, एक बार में हम दो नहीं बतलाए थे, अभी बतला रहे हैं। तो सेकेंड मीनिंग बोधिसत्व का ये लिख लीजिए आप कि जिसको खुद निर्वाण प्राप्त करने का राह पता है, पाथ पता है, बट दूसरों को क्या करवाना चाहता है, निर्वाण प्राप्ति के में हेल्प करना चाहता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो बोधिसत्व बोलते हैं। तो अब आपको आंसर पता चल जाएगा इसका। हाँ, मतलब मान के चलिए कि आप, आप दूसरा का ज़्यादा भलाई सोचिएगा ना, आपको सक्सेस थोड़ा लेट से मिलेगा। सेल्फिश होना होता है थोड़ा लाइफ में। नहीं, डिले तो होगा ही ना। निर्वाण प्राप्ति मेरा मेन लक्ष्य है और हम सबको पकड़ पकड़ के निर्वाण प्राप्ति करवा रहे हैं, तो खुद तो हम लेट से ही निर्वाण प्राप्ति करेंगे ना। इसलिए तो हिंदू जी में क्या बोला है, आपो दीपो भवा। देखिए, अरे भाई नहीं हुआ है, पाथ पे है वो बोधिसत्व, मतलब वो निर्वाण के राह पे चल रहा है अभी। हाँ, अच्छा इंसान है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, टू और थ्री हो गया ये। बोधिसत्व का सेकेंड मीनिंग लिख लीजिएगा क्वेश्चन के अनुसार अपना मीनिंग लगा करके आंसर करने के लिए। आगे बढ़े, हम्म, अब आगे बढ़ते हैं। भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ये सब क्वेश्चन किसी से बनने वाला नहीं था, नहीं मिलता है कहीं। तो भाई चालीस क्वेश्चन में से अगर दो तीन क्वेश्चन नहीं मिले तो अब क्या करना है, तरीका हम बतला रहे हैं। उसके लिए कोई नोट्स नहीं खोजना होता है, पहला चीज़। दूसरा, कोई बुक नहीं खोजना होता, दूसरा चीज़, दोनों चीज़ नहीं। आप एक बुक को पकड़िए जिससे कि आपका थर्टी सेवन क्वेश्चन बनता हो, उसी को पढ़ना होता है। क्योंकि कट ऑफ फिफ्टी परसेंट से भी लेस है। ये टीचर लोग भी नहीं कर पाता ऐसा क्वेश्चन को। एक, एक क्वेश्चन छोड़ने के लिए दिया हुआ था। कौन वो बनाता होगा, वो जो बैठा हुआ है, ठीक है। ऐसे ही ट्रैप है ये फालतू का, निगेटिव ना हो। और इसके पीछे जो रहा वो ट्रैप में फंसा, इसके पीछे नहीं रहना है। नॉर्मली जब क्वेश्चन आ जाए तो सर्च कर लेना कहाँ से, विकीपीडिया से, नोट्स में लिख लेना है, आगे बढ़ जाना है। और मॉक लगाइएगा, मॉक में भी आपको हर एक मॉक में तीन चार ऐसा क्वेश्चन मिलेगा ही, उसको आप नोट्स बनाइए, उससे ऐसा क्वेश्चन को थोड़ा मोड़ा आप कर सकते हैं, बट नहीं कर पाइएगा। तो पहला जो वही है, सर्च किया हुआ मेरा भी है। तो पहला जो इसमें लिखी है, लिखना है इसको, इसका नोट्स लिखिए। स्वतंत्रता का ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए, पूरा रिलीजियस क्वेश्चन है अंदर का। स्वतंत्रिक और जो समितीय है वो बौद्ध धर्म के संप्रदाय थे। किसके थे? तो बौद्ध धर्म के संप्रदाय थे। पहला पॉइंट यही लिखाएगा।
ये गलत हो गया पहला। बाद में सर्च किया होगा लोग, फिर आंसर दिया है कि किसके थे, तो बौद्ध धर्म के थे। उसके पहले किसी किताब में नहीं लिखा हुआ था, नॉर्मल जो बुक रहता है। तो ये चीज़ हो गया। ये पता है कहाँ से हो, ये होगा, अब हम बताते हैं होगा कहाँ से। हम लोग का सिलेबस क्या है, ग्रेजुएशन तक का आएगा एग्जाम में, पूछता कहाँ से है, ट्वेल्व तक का नॉलेज, सिंपल। तो बारहवीं तक में तो नहीं है, हो सकता है कहीं पीजी में या यूजी में किसी यूनिवर्सिटी के अंदर में कोई बुक रहा होगा और वहाँ का टीचर पेपर बनाया होगा तो बना दिया ऐसा। लेकिन हम लोग बस बारहवीं तक ही तो पढ़ते हैं। कौन कोई कोई आपको बोला है आज तक कि बारहवीं के ऊपर वाला भी पढ़ ले? नॉर्मल इग्नू बोलेगा पढ़ने के लिए बस, तो वह इग्नू में भी नहीं था उस साल। तो हो गया ये आ, क्या कि सौत्रांतिक और सम्मतीय जैन धर्म के संप्रदाय नहीं थे, किसके थे ये, तो बौद्ध। नेक्स्ट जो है Sarvastivadin held that the constituent of phenomena were not wholly momentary but existed forever in the latent form. तो जो मॉक मारता है ना वो इसका सही मार के निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि माने कोई चीज़ घटना हो रहा है, कोई फिलॉसफी बन रहा है, तो तुरंत से नहीं बन जाता है। आपको हम शुरू क्लास में बतलाए थे कि जैसा हम लोग का इंडिया अभी है तो ये अभी ऐसा नहीं हुआ है, ये 2000 सालों का पर, क्या है तो ये सम अप है, हर एक तो सीखे हैं। यहाँ पे मोमेंट्री वर्ड जैसी लिखा ना, ये क्या है तो स्ट्रीम वर्ड है, और पहले तो वही था, यूपीएससी अगर स्ट्रीम वर्ड को यूज करे तो तुरंत पकड़ लेना है। तो ये क्या था कि क्षणिक नहीं था बल्कि अव्यक्त रूप से हमेशा मौजूद था। ये जो कुछ कॉन्सेप्ट होगा ये तुरंत हम लोग उसके फिलॉसफी पे नहीं पहुँचे हैं, वो जो फिलॉसफी बनने में काफ़ी समय लगा है, तो ये हमको सही लग रहा है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर टू इसका क्या है तो सही जवाब है। बस हमको टू ही पता है सही, पहला के बारे में तो किसी को नहीं पता था, तो लोग रिस्क लेकर के टू मारा था और जिसका सही हुआ सही भी हुआ था, मतलब पाँच दस परसेंट बच्चा समझ रहे हैं। तो इसके बारे में भी हमको कुछ नहीं पता ज़्यादा कि सर्वस्तिवादीन क्या होता है, और आपको नोट्स में लिखना भी नहीं है क्योंकि अगले बार नहीं ये सब क्वेश्चन आएगा, ठीक है। With reference to the religious practices in India the स्थान the Sthanakvasi sect belong to, तो इसमें आप लिख सकते हैं कि जो स्थानकवासी सेक्ट है ना वो रिलेटेड है, पता है इसका महायान और क्या है हीनयान, हीनयान का एक सेक्ट है ये, हीनयान का एक सेक्ट है। ये नोट्स में लिख लीजिए कि स्थानकवासी सेक्ट बिलोंग टू हीनयान, और हीनयान पता ही किससे संबंधित है तो बुद्धिज्म से। क्या आप किए थे? अच्छा, गलत किया हुआ, ठीक है, हो गया ये। तो इसमें चलिए अब आगे, इसमें क्या है कि फ्यूचर बुद्धा तो आस, आसान से आप कर सकते हैं, उस ऑप्शन में जो जो अच्छे से कर लिया होगा पीएचडी तो वो इसको आराम से ठीक कर लेगा। अब यहाँ पे बस रिवाइज कर, लोकेश्वर जो है ना और अवलोकितेश्वर ये दोनों सेम है। अब इसको भी लिखिए, लोकेश्वर, इसके बाद कौन है तो अवलोकितेश्वर और पद्मपाणि, सब क्या है तो सेम है।
ये तीनों एक ही चीज़ था। पहले लिखवाया है ना आपको कि पद्म पानी को और क्या बोलते हैं, और अब हम फिर से लिखवा रहे हैं कि लोकेश्वर भी बोलते हैं, और मैत्रेय को तो अभी आना बाकी है। कंसीडर द फॉलोइंग, बुद्ध का दैविक अरण्य, हाँ इसको बताइए, बहुत आसान क्वेश्चन है कि महायान बुद्धिज्म से संबंधित कौन सा चीज़ सही है, क्या है इसमें? तीनों सही है। ये नॉर्मल सा क्वेश्चन था, जैसा मतलब पूछना चाहिए कि पहला क्या है कि बुद्ध का देवीकरण, तो वो समझता ही था कि बुद्ध क्या है, भगवान है, बोधिसत्व के मार्ग पर चलना भी आपको है और छवि पूजा एवं अनुष्ठान भी करने के लिए है। ये किसका है? तो आपका महायान का। इसके बाद अगर हम लोग देखें इसमें कि भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो स्थरवादीन महायान बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो नहीं भैया, जो स्थरवादीन था ना, ये हीनयान से, इसको लिखिए, आप लोगों को पता था? हाँ हाँ। इसके बाद ये जो नेक्स्ट जो है, Lokottarvadin sect was an offshoot of Mahasanghika sect of Buddhism, इसके बारे में पता है क्या? ये महासंघिका का है या फिर किसका है? इसको पहले लिखिए, इसको फिर से लिखिए, इसको स्थरवादीन के बारे में फिर से लिख लीजिए कि स्थरवादीन किससे संबंधित है, तो महायान से, हाँ हीनयान से, हाँ हीनयान से, ठीक है। तो लिखाया हुआ है नोट्स में है। तो पहला तो गलत हो गया, ये वाला ये वाला। अब दो और थ्री में से, और तो थर्ड पढ़ते हैं कि महासंघिकों द्वारा बुद्ध को देवता मानने से महायान बौद्ध धर्म को बढ़ावा मिला, तो सही ही है, तो थ्री भी सही है। तो ऑप्शन नंबर मेरा क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर हाँ two and three B, B कर लीजिए इसका, हो गया, हो गया ना? नहीं नहीं, लिखना बस वही है कि जो स्थरवादीन था वो किससे संबंधित है, तो अगर पहले लिखवा दिया तो छोड़ दीजिएगा इस बात को। और जो लोक जो लोकोत्तरवादीन है ये तो सही हो गया है ना, तो ये किसका है, तो महासंघिका सेक्ट का ही एक भाग है, ऑफशूट है, ब्रांच है। ये सब क्वेश्चन बहुत डीप से पूछा हुआ है और ऐसा क्वेश्चन रिस्पेक्ट हम लोग नहीं कर सकते आगे। हो गया ये। पदम पानी से कितना क्वेश्चन आया है? तीन। अभी एक और क्वेश्चन आएगा। तो पदम पानी को सर्च कर करके उसको ना नोट्स वोट्स कुछ बना लेना है खुद से। पदम पानी बहुत इंपॉर्टेंट है, खुद फिर से वो रिपीट कर देगा पदम पानी, हमको पूरा चांस है पदम पानी। वैसे पदम पानी के बारे में कुछ और बतला ही देंगे, पूरा का पूरा क्लियर ही हो जाएगा।
वो जो लिखा हुआ है ना परमितास, तो जो पदम पानी जो है वो क्या है, तो लाइक सरस्वती है, तो हाथ में जो वो क्या ली हुई होती है बुक, उस बुक का नाम है वो। लिख लीजिए पहला चीज़ कि जो जो परम जो परमितास है वो क्या है, बुक है किसका, पदम पानी का। अब देखिए तो आपको समझ में आ रहा है इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा इतना देखने के बाद। हाँ, इस बस इतना ही पता होता है लोगों को जितना बतलाए हैं, और अब आपको सही आंसर टिक करना है, तीनों में से क्या होगा। ऑप्शन ध्यान से पढ़िए और बताइए कि परमितास पदम पानी का बुक है जो हाथ में ली हुई रहती है या लिए हुए रहते हैं। ठीक है, सी है इसका ऑप्शन सही है। समझ में आ रहा है ना कि जिनकी प्राप्ति बोधिसत्व पथ की ओर ले गई, मतलब कुछ ऐसा चीज़ होगा बुक में लिखा हुआ जो कि बोधिसत्व के राह पे आपको क्या करेगा, लेकर जाएगा। ठीक है ना। हाँ हो गया क्लियर। किसी को कन्फ्यूजन है इसमें तो पूछ सकता है। है कन्फ्यूजन? हाँ, क्या पदम पानी ली हुई रहती है, तो बात भी नहीं सुन रहे हैं। जो वर्ड का यूज हम किए थे ना उस पर क्वेश्चन है। क्या बोले थे, हेटेरोडॉक्स सेक्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, जो भी हेटेरोडॉक्स सेक्ट था जो वेद को नहीं मानता है उसको श्रमणिक रिलीजन बोलते थे ना, उसी पे क्वेश्चन था। ये पता चल गया आप आंसर सही कर सकते हैं। श्रमणिक लिखा हुआ क्या, priest with a high state. हम क्या बोले हैं, श्रमणिक मतलब क्या, वैसा रिलीजन जो कि जो, जो किसको मानता हो, वेद को मानता हो। तो ये सेकेंड क्या है मेरा, गलत है। Second second second, option number B सही। क्लियर? चलो ठीक है, थैंक यू. आ, कल से वही आ, क्या।
सुबह से निकले।
हाँ। तो मैं भी पेंटिंग मेरा भी पेंटिंग रहती है। ये तो जहाँ हम भी कोशिश देख लो हाँ। मम्मी।